दोस्तों, गर्भावस्था के दौरान कई सारे लक्षणों को ध्यान में रखते हुए हम लोग अंदाज़ा लगाने लगते हैं और स्पेशली हमारे आसपास के लोग, हमारे घर परिवार के बड़े बुज़ुर्ग और हमें हमारे फ्रेंड सर्किल में ही और साथ ही साथ हम खुद से भी आ, मतलब बहुत टाइप के वीडियोस को देखकर है ना एक्सपीरियंसेस सुनकर हम लोग खुद के लक्षणों के आधार पर ही जज करने लगते हैं कि होने वाला बेबी जो है वो बेबी गर्ल होगा या बेबी बॉय होगा। स्पेशली अगर फर्स्ट हमें बेबी बॉय है तो हम सेकंड प्रेगनेंसी में बेबी गर्ल को एक्स एक्सपेक्ट करते हैं और अगर गर्ल है तो बॉय को एक्सपेक्ट करते हुए हम लोग प्रेगनेंसी को प्लान करते हैं फ्रेंड्स। तो अपने कुछ अनुभव के आधार पर मैं आज आप लोगों को बताऊंगी कि बेबी गर्ल के टाइम पर किस पोजीशन में सोना जो है महिलाओं को बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है और मैं दोनों बेटियों के टाइम पर किस टाइप से सोना पसंद करती थी। साथ ही साथ बताऊंगी कि इसके पीछे क्या साइंटिफिक रीज़न रहता है। तो फ्रेंड्स, मैं ज्योति आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, होता यह है कि डॉक्टर के अनुसार हम लोगों को अपनी प्रेगनेंसी में, क्योंकि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बच्चे बहुत ज़्यादा छोटा साइज़ होता है बेबी का, तो किसी भी तरह से सो जाओ, नो प्रॉब्लम, बट कोशिश करनी चाहिए कि कमर के बल ना ही सो प्रेगनेंसी में तो अच्छा है, एक साइड करवट ले लो। जैसे जैसे बेबी का साइज़ बढ़ता है, यानी कि सेकंड ट्राइमेस्टर में ज़रूरी हो जाता है, कंपलसरी हो जाता है, क्योंकि आपको कंफर्टेबल होगा ही नहीं पेट और कमर के बल पे सोना, तो आपको एक ना एक पोजीशन लेनी है, लेफ़्ट या राइट। तो फ्रेंड्स, डॉक्टर कहते हैं कि लेफ़्ट हैंड साइड पे आप लोग सोइए, जिससे आपके बेबी में बहुत अच्छे से सारा ब्लड फ्लो होगा, ऑक्सीजन फ्लो होगा, फूड फ्लो होगा, मतलब जितना भी न्यूट्रिशन हमारे बेबी को चाहिए बेस्ट टू बेस्ट बेबी पे जाएगा, प्रॉपरली जाएगा, अगर हम लोग लेफ़्ट साइड में सोना प्रीफर करते हैं। बट प्रेगनेंसी में हर महिलाओं के साथ ऐसा नहीं होता है, किसी को लेफ़्ट साइड में सोना पसंद होता है, किसी को राइट साइड में सोना पसंद आता है। मैं आपको अपना अनुभव बता रही हूँ, ऐसा हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं। वैसे कहीं सुनी बातें बहुत हद तक समटाइम्स सही निकलती हैं, क्योंकि मेरे साथ बिल्कुल सटीक बैठी थी दोनों के टाइम पर। ऐसा कहा जाता है अगर महिलाएं ज़्यादातर उल्टे हाथ की तरफ सोना पसंद करती हैं तो उन्हें बेटा होता है, और अगर वो अपने सीधे हाथ की तरफ सोना ज़्यादा पसंद करती हैं तो उन्हें बेटी होती है। अब सीधे पॉइंट पे आते हैं और आपको मैं अपना अनुभव बता देती हूँ। शुरुआत करते हैं मेरी बड़ी बेटी से। उसके टाइम पे मैं क्या करती थी, क्योंकि मुझे बेड रेस्ट था तो मतलब स्टार्टिंग में तो खैर मतलब मैं सीधे ही सो जाया करती थी, क्योंकि फ़र्स्ट मैंने बताया फ़र्स्ट ट्राइमेस्टर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती, कैसे भी सो जाओ। लेकिन जो जैसे सेकंड ट्राइमेस्टर आया तो ऑटोमेटिक, क्योंकि डॉक्टर ने बोला था कि लेफ़्ट साइड में सोने का कोशिश करना, लेकिन मैं कितना भी कोशिश कर लेती थी मुझे लेफ़्ट साइड में कंफर्टेबल नहीं होता था। ऑटोमेटिक मेरी बॉडी राइट साइड में कंफर्टेबल फील करती थी, तो मैं ज़्यादातर ऑटोमेटिक मतलब मैं राइट साइड में मूव हो जाती थी, जबकि मुझे पता था कि लेफ़्ट में ही सोना है। तो कोशिश कर मैं यही करती थी कि जब तक मुझे गहरी नींद नहीं आए तब तक मैं लेफ़्ट साइड में सो जाया करती थी। अब मेरी छोटी बेटी के टाइम पे भी आप लोग जान लीजिए, छोटी के टाइम पे भी सेम हुआ कि मेरे को सब जानते समझते हुए भी मैं मेरे को बॉडी जो है वो कंफर्टेबल राइट हैंड साइड में ही होती थी। बट मैंने आपको क्लियर कर दिया है कि मैं जब तक मेरे को गहरी नींद नहीं आती थी, मैं लेफ़्ट में ही सोया करती थी, चाहे कितनी भी प्रॉब्लम फील हो। उसके बाद जैसे ही नींद आ जाती थी तब तो बॉडी पे अपना बस नहीं चलता है, तो फिर मेरी बॉडी ऑटोमेटिक राइट साइड में ज़्यादा मुझे कंफर्टेबल होता था तो मैं राइट में मूव हो जाती थी। तो लेफ़्ट और राइट दोनों करवट, क्योंकि एक करवट पे सोना वैसे ही पॉसिबल नहीं है, तो दोनों करवट ले लीजिए, but most of time left में सोने की कोशिश करनी चाहिए। पिलो यूज़ करना चाहिए, मैटरनिटी पिलो यूज़ करें तो बहुत बेस्ट है, अदरवाइज़ घर की पिलो भी बेस्ट है, क्योंकि बहुत ज़रूरी है। कंफर्टेबल अगर होगा तभी अच्छे से प्रेगनेंसी में नींद आती है। पैरों के नीचे भी तकिया लगा लेनी चाहिए, बहुत अच्छी नींद आती है। दोनों थाइस के बीच में भी तकिया लगाओ और साथ ही साथ आप बहुत कंफर्टेबल होकर सोओगे तो आपके लिए भी अच्छा है, बेबी के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। कंफर्टेबल अच्छी नींद के लिए हल्दी वाला दूध भी ले लेना चाहिए। हल्के हाथ से कोकोनट ऑयल से आप बॉडी पे ऑयलिंग भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप लोग खुद को एक बेहतर नींद देकर अपने बेबी को के डेवलपमेंट में उसकी हेल्प कर सकते हैं। उम्मीद करूँगी ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपके बहुत काम आएगी। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक take care, thanks for watching.